चौरा हो बाजारों में, सरहद और गल्यारों में, सूनी नहीं अब कोई डगर गया, हरक्षर की धुन पे खेलेगा इंडिया! खवातीनों हजरात, मैं जूही परमार, अपने साथी अनुकपूर के साथ आप सभी का इस्तक्वाल करती हूं। उस प्रोग्राम में जिसका नाम है, कोल्गेट मैक्स पिश अन्ताक्ष्री दे ग्रेट चैलेंज! हम शीरा और बिरादरान वतन, याने की भाईयों और बहनों, इद मिलाद नभी के पाकीजा मुबारक मौके पर, मैं अपने तमाम साथियों के साथ, स्टार वन चैनल की तरफ से आप सब को कहना चाहता हूँ, इद मुबारक! कुबूल कीजे हमारी मुबारक बाद! ये जो मजलस आप देख रहे हैं, मौसिकी की है, और मैं बहुत मश्कूर हूँ, कि आज शाम की शुरुआत, आगाज, इस मुल्क के एक अजीम फनकार, हाजी मुहमत फरीद साबरी करेंगे, हमारे लिए बहुत सौभागी की बाप्त है, जोरदा तालियों के साथ खांस आपका, इस्तखबाल कीजिए! मेरे महरबान दोस्तों, ये कारिकरम, जिसको आपने सराहा है, मान दिया है, कोल्गिट मैक्स फ्रेश अंताक्ष्री दा ग्रेड चैलेंज, उसके तमाम व्यूर्स को, उन तमाम लोगों को जो प्रोग्राम देखते हैं, या जो नहीं भी देखते हैं, उन सबको एक बात जरूर याद दिलाना चाहता हूँ, के सारी खल्क देख डाली, नगरी नगरी द्वारे द्वारे, ढूंडू मैं सवरिया, एक ही जगा मिला इंडिया, जहां पे जिस भक्ती और शिद्धा के साथ, दिवाली मनाई जाती है, उतनी भक्ती और शिद्धा के साथ, इद मनाई जाती है, पूरे वर्ल्ड में अगर कोई ऐसा देश है, तो वो इंडिया है, वो इंडिया है, अपने बेस्ट सरूप के अंदर वो इंडिया है, इसमें कोई शक नहीं है, रमजान में राम, दीवाली में अली, रमजान में राम, दीवाली में अली, हो सब की भली, हाँ सर्थ, हाँ मुकदर का लिखा तो, सब को देता है खुदा लेकिन, मुकदर का लिखा तो, सब को देता है खुदा लेकिन, जो किसमत में न लिखा हो, वो मिलता है मदीने से, वो मिलता है मदीने से, जब जुबां पे, जुबां पे, जब जुबां पे, मुहमद मुस्तफा का नाम आता है, जब जुबां पे, मुहमद मुस्तफा का, नाम आता है, बड़ी तस्कीन होती है बड़ा आराम आता है बड़ी तस्कीन होती है बड़ा आराम आता है मुहम्मद मुस्طफा का नाम भी क्या इस्म आजम है मुहम्मद मुस्तफ़ा का नाम भी क्या इसम आजम है जहां कोई न काम आए वहां ये काम आता है मैं भी एक मागने मैं भी एक मागने उस दर पे आ गया हूँ जहां जमी बने मेरा दामन तो कम दिखाई दे तो भर्द जोली भर्द जोली मेरी या महमद लोट कर मैं न जाओंगा खाले भर्द जोली मेरी या महमद लोट कर मैं न जाओंगा खाले भर्द जोली मेरी या महमद लोट कर मैं न जाओंगा खाले हर दो जोली मेरी ताज़दारे मदिना लोट कर मैं न जाओंगा खाली हर दो जोली मेरी या मुहम्मद लोट कर मैं न जाओंगा खाली कुछ नमासों का सदका आता हो घर पे आया हूँ पन कर सवाली कुछ नमासों का सदका आता हो कुछ नमासों का सदका ताज़दारे मदिना कुछ नमासों का इस वक्त करम कर दो ये वक्त करम है ये वक्त करम है या शाह अमम तुमको नमासों की तसम है कुछ नमासों का सदका आता हो तो घर पे आया हूँ पन के सवाली हक से पाई वो शान करीमी मरहबा दोन आलम के वाली हक से पाई वो शान करीमी मरहबा दोन आलम के वाली उसकी खिसमत का चंका सितारा है उसकी खिसमत का चंका सितारा जिस पे नजरे करम तुम ने डाली खिसमत का चंग का सिधारा जिस नजर्स पे करम तुम ने डाली जिन्दगी बख्ष दी बंदगी को आब रूती ने हक की बचा ले जिन्दगी बख्ष दी बंदगी को आब रूती ने हक की बचा ले वो मुहम्मद का प्यारा नमासा वो मुहम्मद का प्यारा नमासा जिसने सजदे में गर्दन का डाली वो मुहम्मद का प्यारा नमासा जिसने सजदे में गर्दन का डाली है यक्ता दात तेरी तेरा हर अमल यक्ता तेरी तरहां कोई सजदे में दूसरा नगया नमाज इश्च करे नाज तुझ पे क्यों न हुसें गजा के सामने सजदा तेरा गजा नगया लहू की धार से तलवार काट दी जिसने गला कटाने को उसको बड़ा सलीका था देखो मुहम्मद का क्या जार नवासा जिसने सजदे में गरदन कटा ली आपकी इजाज़त हो तो कुछ अशार मैं भी कह दूँ इशार हाए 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 हुजूर का नवासा फात्मा और अली के लाल और दास्तान कर्बला वहां खड़ी है यजीद की फॉज वहां खड़ी है यजीद की फॉजे और इधर इधर फातिमा के लाल यजीद बोला मैं हाकिम हूँ जबर करता हूँ हुसेन बोले मैं सयद हूँ सबर करता हूँ यजीद बोला मैं सबको खिलाफ कर दूँगा हुसेन बोले मैं सबको मुआफ कर दूँगा हुसेन बोले मैं सबको मुआफ कर दूँगा यजीद बोला इधर परचियां है भाले हैं हुसेन बोले यहां सर कटाने वाले हैं तो जिंदगी वकुषिती पंदगी को आभुरूती नहत की बचली वो मुहमद का प्यारा नवासा जिसने सजदे में गरदन के कटा ली मुहमद का प्यारा नवासा जिसने सजदे में गरदन कटा ली आशिक मुस्तफा की अजा में अल्ला अल्लाह कितना असर था आशिक मुस्तापा की अजाम एक अल्ला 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 कितना असर था क्या था क्या था वहार पुर्ण मजीद में एक जिक्र हज़त बिलाल का यूं तो थे हफशी लेकिन हुजूर सरवर कानाज अल्लाई उस लो को उनके द्वारा दी गई अधान बड़ी भी ठीती कहते थे एक बार तवियत खराब हो गई तो सूरज नहीं गई ऐसे थे हजरत बिलाल जब हुजूर चले गए तो देखिये कलाम देखिये हुजूर के नवासे हजरत हुसैन कह रहे हैं बातचीत कर रहे हैं हजरत बिलाल से क्या बोलते हैं ना ना गए के तुम भी चले जाओगे बिलाल मुझको अकेला छोड़के न जाओ तुम बिलाल मुझको अकेला छोड़के न जाओ तुम बिलाल बोले बिलाल मेरी अजा में मजा नहीं जब सुनने वाले मेरे रसूले खुदा नहीं जब सुनने वाले मेरे रसूले खुदा नहीं जब सुनने वाले मेरे रसूले खुदा नहीं तो आशिके मुस्तुदा की अजा में अल्ला अल्ला कितना असर था अर्श वाले भी सुनते थे जिसको हशर में उनको देखेंगे जिस दो उम्मती ये कहेंगे खुशी से हश्र में उनको देखेंगे जिस दों उम्मती उम्मती ये कहेंगे खुशी से आ रहे हैं वो देखो मुहम्मद आ रहे हैं वो देखो मुहम्मद जिनके काने पे कम्ली है कादी आ रहे हैं वो देखो देखो मुहम्मद देखो देखो ये सरता बपा रहमधी या मुहम्मद नजर जानी बे हर गुनागारदारी है दिन रोजे महशर नभीयों पे भारी खड़े सफफफ होंगे नूरी वनारी यकायक जुआएगी उनकी सवारी कहेगी ये चिला के मखलूक सारी आ रहे हैं वो देखो मुहम्मद ती चांदे पेक्ट कमुली है काली आ रहे हैं वो देखो देखो मुहम्मद देखो देखो मुहम्मद आ रहे हैं वो देखो मुहम्मद जिनके कांधे पे कंभी रह गाली आ रहे है वो देखो मुहम्मद सख्त होगी ऐसी महशर की घड़ी नफसी नफसी कहते होंगे सब नभी आएंगे जिस दम रसूल हाशमी देख कर उनको कहेंगे उमती देखो आ रहे हैं वो देखो मुहम्मद जिनके कांधे पे कंभी एका जाली हाजी साब एद मबारक हो तमाम आप जैपूर से तश्रीफ लाए हैं जैपूर के हमारे जितने भी भाई बहन हैं उन सबको असलाओ लेकों कहेंगे असलाओ कर दो कर दो